Friends, welcome back to the Joshi family. मैं हूं गौतम जोशी और आप लोग देख रहे हैं the JOSHI FAMILY। दोस्तों इस समय हम लोग कहां पर हैं? गुवाहाटी में दोस्तों बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी, तो सोचा कुछ कुछ ठंडा ठंडा कूल कूल चिलिंग फैक्टर लाया जाए लाइफ में दोस्तों। तो हम लोग कहाँ आ गए दोस्तों? हम लोग आ गए दोस्तों Scotland of the east shillong के पास दोस्तों। shillong जो कि बहुत ही फेमस हिल स्टेशन है और गुवाहाटी जो सिटी है दोस्तों उससे बहुत ही नज़दीक है। तो हम लोग आ गए shillong के पास, लेकिन हम लोग shillong city में नहीं गए दोस्तों, क्योंकि फैमिली को पसंद था दोस्तों। थोड़ा सा, आ, थोड़ा सा फैमिली चाह रही थी कि थोड़ा सा ऐसी जगह मिले जो कि Nature के बीच में हो, हरियाली से भरपूर हो। तो हम लोगों ने एक डेस्टिनेशन तलाश करी दोस्तों, न्यू डेस्टिनेशन shillong city दोस्तों सामने है, यहाँ से 20 किलोमीटर्स दूर दोस्तों। और मैं कहाँ पर हूँ? मैं दोस्तों इस समय हूँ मेघालय के खूबसूरत टाउन umbir में दोस्तों। हाँ जी दोस्तों, 20 किलोमीटर्स पहले shillong city से नीचे है दोस्तों umiam lake, जिसको हम लोग barapani lake भी बोलते हैं। और जिस प्रॉपर्टी में मैं दोस्तों हूँ ये है दोस्तों Odyssey Stays umbir दोस्तों। सामने है दोस्तों umbir टाउन, umbir का दोस्तों स्कूल, उस तरफ है दोस्तों umbir का चर्च, और हम लोग हैं Odyssey Stays umbir में दोस्तों। तो इस प्रॉपर्टी को आप लोगों को दिखाते हैं, Nature से भरपूर दोस्तों, तकरीबन 4500 फीट अब सी लेवल हम लोग हैं। ठंडा ठंडा मौसम है दोस्तों, तो चलते हैं एक्सप्लोर करते हैं इस प्रॉपर्टी को। बने रहिए the JOSHI FAMILY के साथ and please do like and subscribe guys, let's go. दोस्तों सामने है Odyssey Stays umbir का पार्किंग एरिया दोस्तों। गाड़ी हम लोग लगा चुके हैं दोस्तों। नीचे की तरफ है दोस्तों umbir टाउन, सामने है umbir का स्कूल, और जो लाल कलर का ऊपर दिख रहा है दोस्तों वो है umbir का चर्च दोस्तों। तो चलते हैं रिजॉर्ट में आगे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। ये है रिजॉर्ट का कैफ़े एरिया दोस्तों। सैटरडे संडे को काफ़ी हैपनिंग प्लेस है दोस्तों, ये काफ़ी पब्लिक यहाँ पे आती है सैटरडे संडे, ज़्यादातर वीकेंड्स में दोस्तों। अभी इन लोगों ने दोस्तों 4 कॉटेजेस भी बना दिए हैं जो कि हैं पीछे की तरफ। ये है दोस्तों पूरा इसका लॉन एरिया। ये देखिए दोस्तों चीड़ के पेड़, 4000 फीट के आसपास हाइट है वो सी लेवल, ठंडी ठंडी हवा चलती है दोस्तों। और नीचे है दोस्तों पूरा umbir का टाउन दोस्तों, shillong city सामने 20 किलोमीटर्स पहले हम लोग हैं। नीचे है barapani lake, जिसको umiam lake भी बोलते हैं दोस्तों। ये है दोस्तों पूरा इसका कैफ़े एरिया दोस्तों। पीछे की तरफ है दोस्तों कॉटेजेस। चलते हैं अभी आगे कॉटेजेस की तरफ दोस्तों। हम लोग दोस्तों गुवाहाटी एयरपोर्ट से आए, तो गुवाहाटी एयरपोर्ट से ये जगह आप लोगों को पड़ेगी तकरीबन 95 किलोमीटर्स के आसपास दोस्तों, Guwahati lgbi airport से। और जो दोस्तों shillong का एयरपोर्ट है, shillong में भी एक दोस्तों छोटा एयरपोर्ट है जो कि यहाँ से है तकरीबन 15 किलोमीटर्स, 15 से 16 किलोमीटर्स के आसपास shillong का एयरपोर्ट। लेकिन shillong Airport में दोस्तों लिमिटेड फ़्लाइट्स ही आती हैं, तो आप लोग चूज़ कर सकते हैं कि आप लोगों को कहाँ आना है, shillong Airport आना है या ज़्यादा कन्वीनियंट आप लोगों के लिए गुवाहाटी एयरपोर्ट रहेगा दोस्तों। तो नीचे हैं दोस्तों कॉटेजेस, यहाँ पे दोस्तों फैमिली बैठी है अभी।
इंजॉइंग एंड चिलिंग। और नीचे दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखिए, ये है दोस्तों स्विमिंग पूल। यहाँ का इन हसीन वादियों के बीच में इतना खूबसूरत स्विमिंग पूल दोस्तों, और नीचे की तरफ दोस्तों पूरी umiam lake दिखती है। तो यह है दोस्तों स्विमिंग पूल, चेंजिंग रूम। यहाँ पे भी आप लोग टी कॉफ़ी स्नैक्स वगैरह मंगा सकते हैं। यहाँ पे हैं दोस्तों पीछे की तरफ कॉटेजेस। हमारा कॉटेज है दोस्तों बैक साइड में भी चलेंगे कॉटेज की तरफ और आपको अपना कॉटेज भी दिखाऊंगा दोस्तों। तो बने रहिए the JOSHI FAMILY के साथ दोस्तों। टेम्परेचर काफ़ी अच्छा रहता है दोस्तों। अभी भी सुबह सुबह बहुत ही ठंडा था दोस्तों यहाँ पे, और शाम के टाइम पे भी बहुत ठंडा था। यह है दोस्तों कुछ कुछ बच्चों के खेलने के लिए झूले वगैरह लगा दिए हैं दोस्तों। आनू को ये स्लाइड दोस्तों बहुत अच्छी लगती है। तो ये है दोस्तों सामने कॉटेज, वन टू थ्री फोर, चार कॉटेज है दोस्तों यहाँ पे। एक पूरा व्यू आप लोग देखिए, काफ़ी खूबसूरत दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन, वेरी नाइस। तो अभी चलते हैं, ये है दोस्तों इस तरफ पूल की एंट्री। तो चलते हैं दोस्तों, अभी आपको दिखाता हूँ कॉटेज दोस्तों। तो बने रहिए the JOSHI FAMILY के साथ and please do like and subscribe guys. तो इस तरफ है दोस्तों हमारा कॉटेज बी वन, अभी दिखाऊंगा आपको। बेसिक एमिनिटीज़, बेसिक फैसिलिटीज़ सारी अवेलेबल हैं दोस्तों इन कॉटेजेस में। तो चलते हैं अभी कॉटेज आपको दिखाऊंगा, बने रहिए the JOSHI FAMILY के साथ and please do like and subscribe guys and visit Umbir दोस्तों, visit this resort, very nice, बहुत ही खूबसूरत। तो दोस्तों आपको कॉटेज का एक व्यू दिखाता हूँ दोस्तों। एक कॉटेज है दोस्तों इस तरफ, एक कॉटेज है दोस्तों इस तरफ, और दो कॉटेज है दोस्तों नीचे। तो ये है दोस्तों एंट्रेंस इस कॉटेज का। थोड़ा सा गंदा होगा दोस्तों, प्लीज़ डोंट माइंड। ये है एक बढ़िया सा बेड, टेबल, पंखा लगा है, वैसे पंखे का कोई यूज़ नहीं है दोस्तों। और ये दोस्तों देखिए ऊपर पंखे की कोई जगह नहीं है। ये दोस्तों टाइम पास पंखा है, इसका कोई ज़रूरत नहीं वैसे, क्योंकि वेदर इतना ठंडा रहता है दोस्तों। यह है बेड, पूरा वुडन कॉटेज है दोस्तों, लकड़ी का अच्छा इस्तेमाल किया गया। देखिए नीचे सिर्फ पत्थर है और ये पूरा वुड का बना हुआ है दोस्तों, कंप्लीट। और यहाँ पे दोस्तों एक टेबल दे रखी है और ये टीवी लगा हुआ है, एक छोटा सा टीवी का भी दोस्तों टाइम पास है, क्योंकि साइट सीइंग इतनी अच्छी है कि आप टीवी कहाँ देखेंगे दोस्तों। यहाँ आ रहे हैं तो Nature को एंजॉय कीजिए, टीवी के चक्कर में मत रहिए। ये एक छोटी सी अलमारी, इसमें शीशा। ये दोस्तों है वॉशरूम, गीज़र लगा हुआ है बेहतरीन, और सब कुछ बढ़िया दोस्तों, वेरी नाइस, पूरा वुडन का दोस्तों। तो ये है दोस्तों एक कॉटेज का व्यू अंदर का, ये कर्टेन, और यहाँ से आप लोग बाहर निकले और एक बहुत ही बेहतरीन व्यू, और ये इस तरफ बहुत ही बेहतरीन व्यू आता है दोस्तों। नीचे पूरी उमियाम या barapani lake है दोस्तों। ये पूरा एक shillong की पहाड़ियों का एक बहुत ही खूबसूरत व्यू। तो अभी चलते हैं नीचे स्विमिंग पूल में एंजॉय करते हैं। आप लोग बने रहिए the JOSHI FAMILY के साथ and please do like and subscribe guys. चलते हैं नीचे।
सो फ्रेंड्स बने रहिए the JOSHI FAMILY के साथ and please do like and subscribe guys. इन हसीन वादियों में दोस्तों 5000 फीट की हाइट पे ये स्विमिंग पूल और ये दोस्तों वादियाँ, ठंडा ठंडा वेदर, थोड़ा ठंडा भी लग रहा है दोस्तों, लेकिन कोई नहीं दोस्तों, चलता है दोस्तों। जब फैमिली के साथ निकलते हैं थोड़ा सा एडवेंचर होता है, थोड़ी सी मस्ती होती है और थोड़ा सा मजा होता है दोस्तों। तो let's rock guys, please do like and subscribe. Take care, bye bye, जय हिंद।